दोस्तों, Indian railway finance corporation limited यानी irfc की बात करें तो यहाँ पे क्वार्टर फोर के Result की डेट का ऐलान हो चुका है। साथ में कंपनी ने Dividend का ऐलान भी किया है। तो क्या इस समय हमें irfc में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए? वैसे तो बाजार में भयंकर गिरावट का माहौल बना हुआ है और ऐसे में क्या irfc का स्टॉक भी नीचे आएगा, क्योंकि स्टॉक ने बहुत ज़बरदस्त ऑलरेडी तेज़ी बताई है। अब आप देख सकते हो जो स्टॉक तीस रुपये के आसपास था साल भर पहले, वो स्टॉक यहाँ पे बहुत ऊपर जा चुका है और ऐसे में लोगों को डर भी होता है कि स्टॉक में क्या गिरावट होगी। लेकिन यहाँ पे जो कुछ बड़ी अपडेट निकल के आ रही है वो इशारा करिए कि यहाँ पे एक ज़बरदस्त तेज़ी आ सकती है। तो उन सारी अपडेट को एक एक करके हम डिस्कस करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे क्या इस Result के पहले हमें इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस पी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज बाजार में ज़बरदस्त गिरावट हुई, बीएसई सेंसेक्स में लगभग हज़ार पॉइंट से ऊपर की गिरावट हुई और इस गिरावट के पीछे सबसे बड़ी जो जिम्मेदारी है वो है एफआईआई की। एफआईआई बाजार में बहुत ज़बरदस्त बिकवाली करे। पिछले दो ट्रेडिंग सेशन में लगभग साढ़े तेरह हज़ार करोड़ की भारी भरकम बिकवाली कर दी है। आप देख सकते हो आज उन्होंने 11,353 करोड़ का नया इन्वेस्टमेंट किया, लेकिन सामने 18,347 करोड़ की बिकवाली कर दी। तो आज उन्होंने जो बिकवाली की वो 6,994 करोड़ की बिकवाली, यानी लगभग 7,000 करोड़ के आसपास की भारी बिकवाली कर दी है। कल भी उन्होंने 6,669 करोड़ की बिकवाली की थी। तो उनकी एग्रेसिव बिकवाली शुरू हो गई और ये बाजार में बहुत भारी गिरावट का माहौल बना रही है। पूरे इस महीने में अभी हम आप देख सकते हो कि टोटल छः ट्रेडिंग सेशन हुए, 22,858 करोड़ का भारी भरकम उन्होंने माल अपना बेच दिया है। ये बिकवाली बहुत बड़ी और इसी वजह से बाजार गिर रहा है। सामने बाजार को संभालने की कोशिश डीआई की तरफ से लगातार हो रही है। आज भी डीआई ने बाजार को संभाला है। तो देख सकते हो कि 16,351 करोड़ का उन्होंने फ्रेश इन्वेस्टमेंट किया, सामने 10,708 करोड़ की उन्होंने बिकवाली की। तो उनकी जो खरीदारी वो 5,642 करोड़ पॉजिटिव है। कल उन्होंने 5,928 करोड़ की खरीदारी की थी, लेकिन उनकी खरीदारी के सामने बिकवाली भारी पड़ रही है एफआईआई की। अभी इस महीने में उन्होंने टोटल डीआई ने 16,700 करोड़ का फ्रेश इन्वेस्टमेंट कर दिया है, लेकिन सामने 22,000 करोड़ की बिकवाली एफआई की तरफ से हुई है और यही बाजार के लिए टेंशन की बात है। अब irfc की आज बात कर ले तो स्टॉक की शुरुआत तो फ्लैट हुई 152 के आसपास और यही दिन भर का हाई है। वहाँ से जिस तरह से बाजार में गिरावट का माहौल बना, ये स्टॉक भी नीचे आए, 146 तक चला गया और क्लोजिंग है 147 के आसपास, जहाँ पे 2.96% की गिरावट हुई। तो ये तो गिरावट होनी थी, जब सेंसेक्स में हज़ार पॉइंट से ऊपर की गिरावट हो गई तो ऐसे में 2-3% की गिरावट तो लाजमी है। वैसे पिछले एक साल में ये स्टॉक बहुत बड़ा मल्टी बैगर भी साबित हो चुका है। सिर्फ 33 के आसपास था 12 मई 2023 को, इसने 350% का बहुत बड़ा और मल्टी बैगर रिटर्न दिया है।
अब यहाँ पे सिर्फ सिक्स मंथ की बात करें, इसने हंड्रेड परसेंट पॉजिटिव रिटर्न दिया है, यानी पैसे आपके डबल हुए। सेवेंटी थ्री के आसपास स्टॉक था पंद्रह नवंबर को। यहाँ पे अगर हम बात करें वन मंथ की तो पॉइंट सेवन टू परसेंट की तेजी है। ओवरऑल देखें तो पिछले एक महीने तक यहाँ पे कोई गिरावट हुई नहीं है, लेकिन अब पिछले कुछ दिनों से यहाँ पे गिरावट का माहौल बना है। तो पिछले पाँच दिन में यहाँ पे seven point six three percent की गिरावट हुई है। ओवरऑल देखें दूसरे शेयरों के मुकाबले इतना नहीं गिर रहा है, यानी एक मजबूत दिख रहा है स्टॉक। अब यहाँ पे इसके वॉल्यूम में लगातार कमी आ रही है, यानी बड़े फंड हाउस इस समय वेट एंड वॉच की स्थिति में। आप देखो कि पिछले एक महीने पहले इसका फाइव करोड़ का वॉल्यूम था, वन करोड़ की डिलीवरी उठाएगी। वन वीक पहले फोर करोड़ का वॉल्यूम हुआ, वन करोड़ की डिलीवरी उठाएगी। और कल थ्री करोड़ का वॉल्यूम होता, सेवेंटी वन लाख डिलीवरी बेस काम हुआ, आज मात्र टू करोड़ का ही वॉल्यूम हुआ। तो ये समझ सकते हो कि इस समय यहाँ पे कोई नई पोजीशन नहीं बना रहा, तो कोई बिकवाली भी ज़्यादा नहीं कर रहा है, इसी वजह से वॉल्यूम आपको कम होता हुआ दिखाई देगा। अब इसके बीच में जो बड़ी अपडेट निकल के आ रही है, कंपनी ने अपने क्वार्टर फोर के लिए Result की डेट का ऐलान कर दिया है। तो यहाँ पे देख सकते हो कि कंपनी अपना क्वार्टर फोर का Result डिक्लेयर करेगी। सोमवार बीस मई को हमारे सामने Result होगा। यहाँ पे क्वार्टर फोर के Result के लिए जो बोर्ड मीटिंग रखी गई उसमें आप देखते हो कि Result की संभावनाओं को देखा जाएगा, कंपनी के एसेट और लाइबिलिटीज़ के बारे में यहाँ पे डिस्कस होगा, किस तरह से कंपनी ने अच्छा प्रदर्शन किया या कमी रह गई है, वो सारी जानकारी इसमें शेयर की जाएगी। इसके अलावा कंपनी ने एक बड़ा फैसला और किया है, कंपनी कुछ फंड भी उठाने जा रही है, यानी मार्केट बोरोइंग प्रोग्राम के लिए भी कंपनी इस Result के दौरान रजामंदी लेगी, अप्रूवल लेगी है अपने बोर्ड मेंबर की। तो देख सकते हो कंपनी आने वाले समय जिस तरह से बहुत सारे प्रोजेक्ट निकल के आ रहे हैं उसके लिए फंड रेज के लिए भी यहाँ पे एक अप्रूवल लेने जा रही है। इसके साथ में इसी मीटिंग के दौरान कंपनी फाइनल Dividend का ऐलान भी करेगी। फाइनेंशियल 2023-24 के लिए कंपनी की तरफ से Dividend का अप्रूवल लिया जाएगा और आगे जब शेयर होल्डर की रजामंदी लेके ये Dividend दिया जाएगा। तो कंपनी Dividend के ऐलान भी कर चुकी है, Dividend आपको मिलेगा, वो लगातार अच्छा Dividend ऑलरेडी कंपनी दे रही है। इससे पहले अगर आप देखें तो ऑलरेडी हमें साढ़े तीन से चार रुपये का Dividend मिल चुका है आईपीओ आने के बाद, तो बहुत अच्छा मौका है, इस समय खरीदारी करें तो आपको Dividend मिल सकता है। अब यहाँ पे इनसाइडर ट्रेडिंग के लिए ट्रेडिंग विंडो भी क्लोज है, तो आप देख सकते हो कि एक अप्रैल से ये ट्रेडिंग विंडो क्लोज थी, जिसमें कंपनी से संबंधित कोई भी, चाहे बोर्ड के मेंबर्स हो या फिर एम्प्लॉयज हो, सबके लिए ट्रेडिंग विंडो क्लोज थी। और अब ये ट्रेडिंग विंडो बाईस मई को खुल जाएगी बुधवार के दिन, उसके बाद में नॉर्मल ट्रेडिंग शुरू हो पाएगी। अब यहाँ पे सारी की सारी नज़र Result के ऊपर, Result अगर बेहतर होगा तो एक अच्छी तेज़ी यहाँ पे बनती हुई दिखाई देगी, फिर इस स्टॉक को कोई रोक नहीं पाएगा। अब यहाँ पे एक और अच्छी गुड न्यूज़ निकल के आ रही है। यहाँ पे देख सकते हो कि मार्च तिमाही के दौरान यानी क्वार्टर फोर में रिटेल इन्वेस्टर ने irfc इरेडा जैसे शेयरों में वन थाउजेंड करोड़ का भारी निवेश किया, यानी उनकी राडार पे रहे ये स्टॉक, जिसमें सबसे ऊपर आप देखें तो एच डी एफ सी बैंक है, जिसमें fourteen thousand one hundred thirty seven crore का इन्वेस्टमेंट किया। एन एच पी सी में four thousand eight hundred forty two crore का फ्रेश इन्वेस्टमेंट हुआ है। I T C में two thousand two hundred thirty crore का इन्वेस्टमेंट किया है। जियो फाइनेंशियल सर्विस में two thousand one hundred eighteen crore का इन्वेस्टमेंट किया है। टाटा मोटर्स में one thousand nine hundred forty eight crore का इन्वेस्टमेंट किया है। जी इंटरटेनमेंट में वन थाउजेंड नाइन हंड्रेड करोड़ का इन्वेस्टमेंट हुआ है।
यस बैंक में अगर आप देखें तो यहाँ पे करीब 1708 करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया है। बंधन बैंक में 1579 करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया है और इरेडा में अगर देखें तो 1561 करोड़ का फ्रेश इन्वेस्टमेंट हुआ है और irfc में 1533 करोड़ का इन्वेस्टमेंट हुआ है। तो ये स्टॉक रहे जो राडार पे जिनमें बहुत भारी निवेश किया है रिटेल इन्वेस्टर ने मार्च क्वार्टर के दरमियान। तो ये आप देख सकते हो कि ये बहुत अच्छी बात है। एक बड़ी अपडेट और निकल के आ रही है, यहाँ पे रेल विकास निगम लिमिटेड को एक नया ऑर्डर और मिला। जैसे कि आपको पता होगा रेल विकास निगम लिमिटेड के लिए फंड प्रोवाइड irfc ही करता है उसके प्रोजेक्ट के लिए, तो सीधा फायदा irfc को होगा रेलवे के लिए अगर, अगर कोई भी प्रोजेक्ट मिलता है तो। तो देख सकते हो कि इसका पॉजिटिव असर भी स्टॉक के ऊपर देखने को मिला। यहाँ पे देख सकते हो कि साउथ ईस्टर्न रेलवे की तरफ से इनको ऑर्डर मिला है और लगातार काफ़ी अच्छे ऑर्डर इनको मिल रहे हैं। फिलहाल रेल विकास निगम लिमिटेड के ऑर्डर बुक की बात करें तो करीब 65,000 करोड़ के आसपास की ऑर्डर बुक है और बहुत सारी जॉइंट वेंचर्स इन्होंने बनाए हुए हैं ग्लोबल मार्केट में भी और आने वाले समय और सारे बहुत सारे जॉइंट वेंचर्स बना के कंपनी अपने कारोबार को आगे बढ़ाएगी। ऐसे में ये बहुत अच्छी बात है। एक और बड़ी गुड न्यूज़ निकल के आ रही है, रेलवे मिनिस्ट्री ने जो रेलवे इंफ्रा के प्रोजेक्ट है उनको फास्ट ट्रैक पे लाने के लिए एक बड़ा फैसला किया है। यहाँ पे जीएम और डीआरएमएस के पावर को बढ़ा दिया है। तो ये जो प्रो-, प्रपोजल रखा गया जिसमें आप देखें तो उनके पावर को और बढ़ाया जाए ताकि जो प्रोजेक्ट है वो तेज़ी से पूरे होते हुए दिखाई दे। तो रेलवे मिनिस्टर, जनरल मैनेजर और डिविजनल जो मैनेजर है उनको और ज़्यादा पावर देना चाहते हैं, तो अपने हिसाब से प्रोजेक्ट सैंक्शन करके उसको जल्दी से जल्दी पूरा कर सके, उनके पास वो पावर हो। तो देख सकते हो कि अब रेलवे चाहती है कि जितने प्रोजेक्ट है वो जल्दी से जल्दी एग्जीक्यूट हो और आने वाले समय और नए प्रोजेक्ट सरकार शुरू करे तो वो भी पूरे हो। तो इसके लिए यहाँ पे एक नया यहाँ पे इनको पावर दिया जा रहा है जिससे वो अपने हिसाब से बहुत सारे प्रोजेक्ट को कंप्लीट कर पाएंगे, डिसीजन ले पाएंगे, जल्दी से जल्दी फास्ट डिसीजन ले पाएंगे। तो ये काफ़ी अच्छी गुड न्यूज़ है जो इशारा करिए कि आने वाले समय irfc के लिए अब यहाँ पे एक बड़ा रोल दिखाई देगा। अब एक बार हम इसके पिवट लेवल को भी चेक कर लेते हैं। तो यहाँ से अगर गिरावट होती है तो 147 का पहला सपोर्ट है, ये सपोर्ट टूटा तो स्टॉक आपको 143 तक जाता हुआ दिखाई देगा। गिरावट और बढ़ी तो 140 तक जा सकता है। वैसे क्लोजिंग पहले सपोर्ट के आसपास ही हुई है। अब पॉजिटिव माहौल बना तो 155 का फर्स्ट रेजिस्टेंस है, इसको पार कर लिया तो स्टॉक आपको 158 तक जाता हुआ दिखाई देगा। तेजी और बढ़ी तो फिर 162 तक जा सकता है। ऐसे में जो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर को उनके लिए तो अच्छा मौका है कि खरीदारी करें। शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर इस समय बाजार से थोड़े से दूर ही रहे, बाजार के सेंटीमेंट थोड़े से डाउन है और जिस तरह से गिरावट का माहौल है थोड़ा सा आपको वेट जरूर करना चाहिए। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर्स बड़े ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाए। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.